करियर पावर बिलासपूर के इस YouTube मन्द से मैं राहुल आप सभी का बहुत स्वागत करता हूँ Dear Friends, आज के इस सत्र में जो हमें एक टॉपिक लेने वाले हैं वो है Books and Author ये जो टॉपिक है वो आप विभिन प्रकार की पत्योगी परतिक परिक्षाओं की तयारी कर रहे हैं चाहिए वो CGPAC की तयारी कर रहे हैं विद्यार्थी हो, SSC Railway Vyapam, SSC GD की तयारी कर रहे हो बैंकिंग एक्जाम्स के तियारी कर रहे हूँ, सभी विद्यार्थियों के लिए यह जो हमारा common topic है, वो बहुत important है, इसमें कई ऐसे books and autobiographies हैं, जो किताबे, पुस्तके, रचना, एवं रचनाकार और जो आत्मकताएं हैं, वो आत्मकताएं एक्जाम में perpetually पूछी जाती हैं और student के लिए यह बहुत confusing सा section रहता है, तो मैं आपके सामने आज 50 से भी अधिक ऐसे books and author की एक list लेके आया हूँ, और यह जो authentic content है, आपको Career Power विलासपूर के YouTube मन्स के अलावा, शाहिद ही कहीं ऐसी, आपको content एक छोटे से वीडियो में मिले, तो आप सब हमारे इस channel के साथ जुड़े रहिए, और ज्यादा से ज्यादा इस हमारे contents को like, share and subscribe वीडियो को जरूर कीजे, and please press the bell icon, so that you can get latest notification about any update from our institution. आपके सामने पहला book है, book और author में, जो आपके right side authors होगे, और left side यहाँ book होगा, तो first book है, unhappy India, यह पुस्तक लिखी गई, यह लाला लाजपत राए, लाला लाजपत राए को लोग प्रेम से एजज़त से पंजाब केसरी कहते थे, लाल बाल पाल के नाम से लाला लाजपत राए बहुत फेमस हुए, यह उगरवादी करांतिकारी नेता के रूप में प्रचलित हुए, एक extremist leader के रूप में प्रचल से तो इनके टाइम से स्टार्ट हुआ एक्स्ट्रिमिस्ट फेज ओप इंडियन नेशनल मुव्मेंट का तो उस जमाने में इंडिया की जो इस्तिती थी वह बहुत ज्यादा खुश हाल एक देश नहीं था तो अन्हापी इंडिया के नाम से उन्होंने एक पुस्तक लिखी द राहीम मासूम रजा की बड़ी है ख़ुब सूरत प्यारी रचणा है आधा गाउं राही आधा गाउं राही मासूम रचणा है फूर्थ राइटर है मोहन राकेज इनका रचना है आधे अधूरे नारायन-मूर्ति देश के जाने-माने फिलन्त्रॉपिस्ट है जाने माने दान दाता और इन फोसिस के फाउंदर चेयर्मेन है नारायन मूर्ती और उनकी धर्म पत्नी जी तो उन्होंने एक पुस्तक लिखी है अब बेटर इंडिया अब बेटर वर्ल्ड एक बहतर भारत बहतर विस्व के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और इनका यह पुस्तक है वन ओ दे बेस्ट सेलर है नंदन निले कानी जिनकी पुस्तक का नाम है इमेजिनिंग इंडिया भारत के बारे में हमें कलपना करते हैं और आने वाले कलपना का हमारा जो भारत है वो बहुत ही बहतरीन बेमिशाल भारत बनेगा और भारत उर्जा एवं सम्हावनावों से भ पुस्तक लिखी है अग का दरिया यह टिपिकल उर्दू और हिंदी का दोनों का जो मिश्रन है उसमें लिखी गई एक पुस्तक है आग का दरिया के द्वारत के पुरू परधार मंत्री पीवी नर्शिमा राओ के द्वारा लिखी गई रचना का नाम है अयोध्या मर्यादा पुरू शोत्तमा की जन्मस्थली अयोध्या के विशय में पीवी नर्शिमा राओ जी लिखे थे और इंडिया के टर्बुलेंट फेज में जब इंडिया अपने कुरूशियल पर खड़ा था उस समय भारत के प्रधान मंत्री थे पीवी नर्शिमा राओ जब ये बाबरी विध्वान्स हुआ उस बाबरी विध्वान्स के समय में भी उस समय पीवी नर्शिमा राओ जी ही भारत के प्रधान मंत्री थे जब 1991 में इंडिया में न्यू एकनॉमिक पॉल इसी आई उस समय भी भारत के प्रधान मंत्री पीवी नर्सिमा राउजी थे तो नर्सिम राउजी ने जो पुस्तक लिखी उसका नाम है अयोध्या नेक्स्ट हमारा जो स्लाइड है उसमें कुछ काल जाई रचनाओं के बारे में देखेंगे जो अपने आने वाले समय के लिए जो जिनरेशन ऑफ रीडर को प्रधित करती आई है वो रचनाए है पहला पानिनी पानिनी की रचना है अस्टाध्याई अस्टाध्याई एक संस्कृत के उपर व्याकरन था अ ग्रामर और तो अस्टाध्याई एक महान रचनाकार थे महान विद्वान थे संस्कृत के उन्होंने संस्कृत भासा को सुध रूप में समझने के लिए उसका व्य जेविन नंबर जो हमारे ओथर है रोमेश चंद्रदत वो पस्चिम बंगाल से संबंधित है और भारत के परतंतरता के फेज में उन्होंने किताब लिखी An Economic History of India भारत का आर्थिक इतिहास। रोमेश चंद्रदत और दादा भाई नौरो जी ये दो ऐसे राइटर थे जिन्होंने बताया कि drain of wealth किस तरह से भारत से Englishman ने यहां से लेकर और अपनी economy को mother country को boost किया और इंडिया जो colonized country थी उसको deprive किया कैसे हमारे देश का रोवेल थे धीरे धीरे तो वो चला गया तो इन्होंने उस pattern को समझा और पहली बार उसको इतनी बड़ी किताब में उन्होंने लिखा है तो बहुत बहतरीन किताब है जो graduation में विभिन अभिश विद्यालर में ये book English literature में पढ़ाई जाती है आरके नारायन की रचना है the guide, my days, मेरे गुजरे दिन, guide मतलब मार्क दर्शक, कवी गुरू रविद्यना टैगोर की रचना है चित्रा, घरे बहरे, चित्तलिका, और रस्किन बॉंड की रचना है the flight of pigeons, कबुत्रों की उडान, सरोडनी नाइडो जो भारत की कोकिला भी कही जाती है, Nightringal of India, और वो बहुत बहतरीन राइटर थी, सरोडनी नाइडो, इंग्लिस में लिखा करती थी, खास तोर से पोएम, और उनकी दो रचनाए यहां बहुत फेमस है, Broken Wings, टूटे पंक, और Golden Threshold, यानि स्वार्णियम सीमा, और उस जमाने की यह राइटर थी, जिस स में भारत, पर तंतरता की बेडियों से जक्डा हुआ था, बंगाल के तीन महान राइटर में से एक राइटर, सरत्र चंद चतर जी, सरत्र चंद चतर जी की रचना है, देवदास, बंगाल के दो बड़े और राइटर थे, एक राइटर का नाम हमने अभी देखा है, संद मठ के रचनाकार बंकिम चंद चटोपाध्य है विवेका नंजी जिनको हम लोग डाइनेमिक मौंक कहते हैं इतने युवा संद जिन्होंने आने वाले कई पीडियों को अपनी प्रेड़ना दी और उनके जैसा बनना उनके जैसा विचार रखना अपने आप में बहुत अ सोय हुए जायंट्स असुर और प्रेड़ना प्रद बाते सली मली जो भारत के जाने माने बर्ड वाचर और और निथोलोजिस्ट है सली मली के नाम पर जमू अन कश्मीर में सली मली बर्ड सेंक्च्वारी उनके सम्मान में रखा गया है और उन्होंने पुस्तक लिखी है द दोस्तों आपके साथ कुछ और मेहतुपुन पुस्तकों की सूची लेकर मैं हाजिर हूँ तो डॉक्टर सर्वुपली राधा कृष्णन जो भारत के प्रथम उपराश्पती एवं भारत के दूसरे राश्पती बने जो दिवंगत डॉक्टर राजेनर प्रसाद के बाद इ इन्होंने भारतिय और हिंदु दर्शन पर बहुत ही खुबसूरत रचनाय लिखी है दा इंडियन फिलोसफी दा हिंदू फिलोसफी ऐसा भारतिय मूल के इंगलिस में रचनाकार वी एस नाइपौल जो वेस्ट इंडीस किसे बिलॉंग करते हैं और वेस्ट इंडीस की पुरस्कृत ये एक बहुत बहुत बहुतरीन रचनाकार वियेस नाइपल वालमीकी द्वारा रचित संस्कृत रामायन है वेद व्यास द्वारा रचित महा भारत है जिसका अंस है स्रीमत भगवत गीता जिसमें सिकिस्न अरजुन को इस संसार के मोह से बंधन रहित होने के ल वही उपदेश गीता के रूप में संकलित किया गया वो वेद व्यास द्वारा रचनाकार है विक्रम सेट जो अक्सर ट्रेवलोग लिखते थे उनकी किताब है टू लाइस असूटेबल बॉय अम्रिता पृतम जो पंजाब के जानी मानी लेखिका थी और उन्होंने लिखा 49 डेज कागल स्ते कैन्वस ये उनकी प्रसिद रचनाए है जैसे कागल स्ते कैन्वस पिंजर ये अम्रिता पृतम जी की रचना है अनिता देशाई जी की रचना है fasting, fisting, उपवास करना, दावत पूरा खाना, अरुंधती रचना है जो एक समय तक के लिए विवादित भी बनी रही और अमिताब घोश की रचना है अगे बढ़ते हैं साथियों और देखते हैं दूसरा आटो बायोग्राफी के बारे में पहली आटो बायोग्राफी जो इसक्रीन पर देख रहे हैं आप वो अमेरिका के पूर्व, भूत पूर्व राश्टपती बराक उबामा की इंटर्प्रेनियोर और स्वतन्त रूप से अपनी पहचान रखने वाली मिशेल उबामा की आत्मकता है भारत के प्रसिद और भारत के सबसे पॉपुलर राश्टपती रहे और मिसाइल मैन आफ इंडिया के नाम से जो बाद में जाने गए अब्दुल पाकिर जैनूल आबरीन अब्दुल कलाम जी उनकी धेरो रचनाएं है उन रचनाओं में से एक प्रसिद रचना है अगनी पंक विंक्स ओफ फायर बराक उबामा अमेरिका के भूतपूर राश्टपती की रचना है ड्रीम्स फ्रॉम माई फादर क्योंकि वो मार्टील लूथर किंग जूनियर के बेटे थे बराक उबामा इसलिए उन्होंने अपने पिता के विशय में बहुत ग्लोरिफाइंग वर्ड्स कहे है अनुपम खेर एक प्रसिद भारतीय फिल्म अभिनेता जिन्होंने एक फिल्म में काम किया अन एक्सिडेंटल प्राइम मिनिस्टर जो मनमोहन सिंग जी की जीवनी पर आधारी तेक फिल्म थी इसका पूरा प्लॉट मनमोहन सिंग के जीवन पर था तो उन्होंने एक पुस् आरम लालेहरू की रचना है An auto biography एकात्म कथा सुतन्त्रता की ओर वर वन ओंड़ो भी आ व्ल नॉन प्रामनीस्ट्र डीटेन, स्वच्छ मार्गरेट शैचर, की रचना है Simple autobiography और उनका बैवयोग्राफी का नाम है और अमिरीका के जाने माने अमेरिकी सोतंतरता संगराम में अग्रणी भूमी का निभाने वाले, एक प्रसिद फिलोसफर और एक पॉलिटीकल साइंस के महतवपोर्ण जानकार, ठॉमस जांस की आथव्राप यह है, आटो बायोग्राफी 1743-1790 राजेंदर प्रसाज जी की आत्म कथा है आत्म कथा यानि वो अपने जीवन की आत्म कथा बताते हैं डॉक्टर मनमोहन सिंग की रचना है Changing India मनमोहन सिंग जी 10 साल दो टर्म में भारत के प्रधान मंत्री बने 2004 से लेकर 2014 तक डॉक्टर मनमोहन सिंग जी प्रधान मंत्री रहे उससे पहले वो फाइनेंस मिनिस्टर थे फिर कभी फाइनेंस सेक्रेटरी थे तो अलग-अलग पदो को शुषोभित करने वाले देश के प्रख्यात अर्थ सास्त्री मनमोहन सिंग जी की आत्म कथा है Changing India और ये हम लास्ट स्लाइड आज की डेट की पढ़ने है अमेरिका के पूरो राश्पती रुनाल्ड रीगन की आत्म कथा है An American Life नेल्सन मंडिला जिसने साउथ अपरिका को इतने सद्यों चले अपार्थेड यानी रंगभेद की निती से मुक्ति दिलाने में और साउथ अपरिका के फॉस्ट डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवरन्मेंट के फॉस्ट प्रेसिडेंट बनने वाले नेल्सन मंडिला जो गांधी की ही तरह अहिंसा के पुजारी थे और इनको अफ्रीकन गांधी कहा जाता है उनकी रचना का नाम है A Long Walk to Freedom आजादी की ओर एक लंबी यात्रा विंस्टन चल्चिल जो Second World War के दोरान बृतेन का प्रधार मंत्री था और उसकी रचना है Memories of Second World War दित्यविस युद के संस्मरन अरजन सिंग की रचना है अरजन सिंग की आत्म कता है A Grain of Sand in the Hourglass of Time शशी कपूर जो की कपूर फैमिली से बिलॉंग करते हुए करने वाले एक जाने माने फिल्म अभी नेता थे उस दौर के 1780s, 90s के 1780s के दौर के तो उनकी आत्म कता है The Household, The Star लाल कृष्ण आडवानी जी की रचना है जो RSS के और जन संग के प्रमुख विचारक थे जिनको हाल ही में भारत रतने सम्मान मिला है उनकी रचना है मेरा देश, मेरा जीवन Hitler की आत्म कता का नाम है Mean Camp मेरा Struggle मेरा संगश बाबर की आत्म कता है बाबर नामा और अमेरिका के प्रसिद वैज्यानिक बिंजमिन फ्रेंकलिंग की आटो बाइग्राफी है और बिंजमिन और लास्ट है दलाई लामा दलाई लामा की आत्म कता का नाम है Freedom in Exile आप सबों के साथ जूड कर बहुत अच्छा लगा ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए stay tuned with us thanks for joining we will meet with some interesting topic with you till then stay along with us thanks for joining